एक भक्ति की ओर गुरू ले जाता है सेस को तो सेस भी गुरू को बहुत उची की ओर ले जाता है गुरू यह एक ऐसी चीज है जो आपको गल्त मारक से लेज़े अच्छे मारक पर जाते हैं कि मेरे गुरू जी का मेरे पर बहुत बहुत ही जादा आसिलवाद रहा मेरे भी एक तिलक कर दीजिए क्योंकि आपने स्टार पैदा किया है साइद आपके रिजस से साइद आपके एक मेरे इस बच्चे का प्रेम मेरे को यहां पर ले आया नवश्कार आधार टीवी में आप सभी दर्सकों का हार दिख स्वागत है एक बार फिर से हमारे साथ वो शक्षियत बैटे है नाम बताने की मौताज नहीं है मनोज भगेल राजा हिंदुस्तानी एक तरफ बैटे हुए है एक तरफ उनके गुरु बैटे हुए है आज आपको पताई है दिन क्या है गुरु पूर्मा का दिन है पहले में सभी को दिल से गुरु पूर्मा की हार दिक सुपकामनाय देना चाहता हूँ आपके अगर गुरु है तो आप अपने गुरु से जरूर आशीर बात वीजिए क्योंकि आज का समय बहुत ही महतपूर समय है बुद्ध जी भी लोग इस समय को समझते हैं इस महान हस्ती का जो भी विस्तार हुआ विकास हुआ इस उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश मद्यपरदेश रायस्तान कई जिलों में नाम चल रहा है एक गुरु की दैन है और गुरु की किरपा है हम पहले मनोज भगिल से जानना चाहते हैं मनोज भगिल ने एक और बात बताएं इस बार गुरुजी को मनोज भगिल ने भेट किया किया है बताए हाग को एक छोटा सा तोफ़ा दिया है मनोज भगिल ने लेकिन इस से आगे वाला तोफ़ा इनकी तरकी पर तै करेगा इस बार मनोज भकेल ने एक मोटर साइकल अपने गुरू जी को किप्ट की है और गुरू जी को अश्वाशन दिया है कि गुर्देप ऐसे ही किरपा वनी रहेगी तो आने वाला कल मेरा अच्छा होगा आपके आशिरवाद से कि मनोज जी आप क्या कहना चाहेंगे गुरू जी को एक मोटर साइकल गेट की और विद्वित तरीके से गुरू जी का शंबान किया है और हमारा भी सौवाग है, ऐसे हस्तियां मिलती कहा है, ऐसे गुर्देव मिलते कहा है, गुर्देव पहले तो मैं चाहूँगा आपका आशीरवार लेना, मेरे भी एक तिलक कर देजिए, क्योंकि आपने स्टार पैदा किया है, साइद आपके रजस से, साइद आपके, इस पर कर देजिए, पर देजिए, बड़े बड़े स्टार पैदा करते हैं, मनोज बगिल जी, आप क्या कहना चाहेंगे, उन गुरू के बारे में, जिनका पूरा आशीरवाद आपके साथ, और आपने गुरू के बताय हुए बातों का अनुसरण किया, और अनुसरण करके, आज इस जग में आप अपना जंडा फैरा रहे हैं, एक दबंग स्टार के नाम से जाने जाते हैं। सबसे पहले तो आदा टीवी चैनल के जितने भी दर्सक, जितने भी सुरोता हैं, सभी को गुरू कुरूर्मा की हार्दिक सुरू कामना है, और मेरी तरफ से सब भी गुरू का, सभी जितने भी मेरे भाई अपने अपने गुरू का शम्मान करें, अपने अपने गुरू के हापे जाएं, क्योंकि एक गुरू ये कैसी चीज़ है, जो आपको गल्त मारक से लेगे अच्छे मारक पना चाते हैं। मैं बसरिप अपने गुरू जी के बारे में इक हुआ, कि मेरे गुरू जी पर बहुत भुत यही जादा आशिरवाद रहा और आज मैं इस चीज़ को करने के काबिल हुआ, और मैं भगवान से और गुरूदेव से यही कामना करता हूं, कि मैं आगे और तरक्की करों, और ऐ करते हैं और बहुत मेहनत करते हैं मनुझ के लिए क्या कहना चाहेंगे और आपको उपहार में मोटर साइकल दी है मनुझ भगिल ने इस पर आप क्या वोलना चाहेंगे आप अपनी सिस्षिक को किस तरह से देखते हैं बड़ा गदगद होता होगा सीना आप करते घती है कि आज गोर्फ पूरण माँ है और आस मेरा भी गुरु में हर इंसान के गुरु होती है है और गुरु का आशिर बी बादवी पाना भी जरूली है और मैं कि आप सब HTTP वे जहीकर ना चाहता हूं कि भाई सभी अपने गुरु जी के पास चाहें और आशिरवाद लें और आज मेरे गुरु जैसे रेमचल पुषवाजी हैं लेकिन मैं नहीं पहुच पाया हूँ क्योंकि मैं जा रहा था लेकिन उसका एक मेरे इस बच्चे का प्रेम मेरे को यहाँ पर ले आया तो आज उसने मुझे अच्छा तोपा दिया है और दान तो एक रुपे का भी दान होता है बहुत अच्छा होता है लेकिन उसकी सिदाते उसका भाव है पहले गुरु पुरु को मुझे को मोबाल भी दिया आज उसने एक मोटा साइगल दी बहुत अच्छी बात है मैं तो यही चाहता हूँ कि ठाकुजी महराज की मास रुष्टी की और सदा आशिरवाद बना रहे और ऐसी जगे पर मैं जाता हूँ कि एक भक्ति की और गुरू ले जाता है सेस को तो से इसा चेला हो उस पर गुरू को भी गरब हो दुनिया के अंदर तो यह से आज मैं तुमारे यहां आदाक्तिवी चैनल पर शाम जी के यहां मैं आया हूँ इसी कारण हर चेला अपनी भवस्त को आगे बढ़ाए और अपने गुरू का अशिरवाद ले एक और बात बताएं ह हम आपको गुर्देव हम अपनी तरफ से कह रहे हैं मुझे उम्मीद है कि इस बार मोटर साइकल है तो अगली वरसा आप कार में ही जाएंगे या से मुझे पूर भरूसा है आपका सिस्य उन उचायों पर जा रहा है धीरे धीरे आपका आशिरवाद बना हुआ है मैं अपन इतने महान गुरू शिश्य मुझे इस काबिल मुझे इस लाइक समझाए नहोंने कि चलो आधाय टीवी पर आज अपने आपको दरसाते हैं और लोगों को गुरू जी की महमा बताते हैं कि गुरू होता क्या है सबसे पहले जिनके गुरू नहीं आप अपने माता पिताओं क को चरब बंधन करें और माता पिता का अशीर बात लें जिस लाइन में आप अग्रिसर हैं उस लाइन में अपने गुरू को पड़ाम करें हम विदा लेते हैं फिर मिलते हैं किसी नई हस्ती के साथ तब तक के लिए नमस्कार जाए गुरू देव